रात हो या दिन, चौबीसों घंटे लगातार गाजा पे हमले जा रहे हैं आईडीएफ के और एक बहुत बड़ा हमला हुआ है। News18 इंडिया इस वक्त गाजा बॉर्डर पे मौजूद है इजराइल की तरफ और वहां से आपको एक बड़े हमले की तस्वीर आपको दिखा रही है। इस समय देख सकते हैं आप उत्तर गाजा में शायद जबालिया या बेट हनून है, उसी का इलाका है, उसी के आसपास का, वहां एक बहुत बड़ा हवाई हमला किया गया है जिसकी तस्वीरें कैमरे पर कैद करने की कोशिश हमारे कैमरा पर्सन करम सिंह कर रहे हैं। बड़ा गुबार उठा है वहां से और लगातार छोटे बड़े धमाके लगातार हो रहे हैं, लेकिन ये बड़ा हमला हुआ और एक ही नहीं, उसके बगल से एक दूसरा गुबार भी उठता हुआ हमें दिख रहा है। कैमरे पर भी हम लगातार दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। तो 30 दिन बाद इजराइल ने हमले को तेज किया है। आईडीएफ के एक बड़े अधिकारी ने भी कहा है कि नॉर्दर्न गाजा में वो हमला और तेज करेंगे, बावजूद इसके कि इजराइल पर सीज फायर का दबाव है। और बड़ा गुबार दिखता हुआ, एक तरफ हल्का काला और दूसरी तरफ सफेद गुबार आपको दिख रहा है। यहाँ बेट हनून, बेट लहिया, जबालिया और उसके बाद गाजा सिटी का शहर है। लेकिन News18 इंडिया इस वक्त बड़े गुबार की तस्वीर आपको दिखा रहा है। बहुत बड़ा हमला किया जा रहा है। अर्थक्वेक बॉम्ब के इस्तेमाल का भी आरोप हमास की तरफ से लगाया गया है कि इजराइल ऐसे बॉम्ब का इस्तेमाल कर रहा है। इजराइल के पर आरोप लगाया जा रहा है हमास की तरफ से कि जिससे ऐसी स्थिति पैदा होती है कि लगता है कि अर्थक्वेक आ गया। तो इस तरह से लगातार एक के बाद बॉम्ब से हमले, हवाई से हमले, टैंक से हमले, तोप से हमले और लगातार जमीन पे हमास के आतंकियों से इजराइल, इजराइल की आर्मी लोहा लिए हुए है। लगातार News18 इंडिया आपको 30 दिन बाद भी यहां मौजूद है, गाजा बॉर्डर पे आप तक रिपोर्ट पहुंचा रहा है। आईडीएफ की तरफ से लगातार उत्तर गाजा में हमले किए जा रहे हैं और रात भर हमले के बाद इस वक्त आप देख सकते हैं दिन में भी उत्तर गाजा के इलाके के आसमान पे काला गुबार, एक के बाद वहां हवाई हमला, तोप टैंक से हमले उस लोकेशन पे किए जा रहे हैं जो इस वक्त News18 इंडिया के कैमरे पर आपको दिख रहा होगा। इसी तरह से एक के बाद एक लोकेशन पे हमला किया जाता है, पहले पिन पॉइंट किया जाता है, फिर धमाके किए जाते हैं। रात में जब हमले होते हैं तो ऊपर ऊपर धुआं और गुबार नहीं दिखता, लेकिन जो आग की लपटें हैं, आग का शोला है, वो आपको देखने को मिलता है। तो News18 इंडिया लगातार आपको वो खबर दिखा रहा है जो इस वक्त दुनिया में सबसे बड़ी खबर बनी हुई है। हम यहाँ लगातार मौजूद हैं गाजा बॉर्डर पे, जहां से गाजा महज 800 मीटर की दूरी पर है।